हेलो बच्चों, welcome back to the yet another session. आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज एक नया मुद्दे के ऊपर चर्चा करने वाले हैं हम लोग, जिसका नाम है डिस्पर्जन। क्या नाम है भैया? डिस्पर्जन चैप्टर हम लोग को स्टार्ट करना है। तो हेडिंग डालो मेजर ऑफ डिस्पर्जन। क्या हेडिंग डालोगे? मेजर ऑफ डिस्पर्जन। तो क्या है ये चैप्टर डिस्पर्जन, और क्यों एमओसीटी के बाद इस चैप्टर को पढ़ाया जाता है, एमओसीटी के पहले क्यों नहीं पढ़ाया जाता? क्योंकि एमओसीटी के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स इस चैप्टर के अंदर यूज होने वाले हैं, जैसे मीन निकालते कैसे हैं, मीडियन कैसे निकालते हैं, मोड कैसे निकालते हैं, ये सब यहाँ पर यूज होने वाला है। तो बेसिकली तुम लोगों का वो चैप्टर यहाँ पर रिवाइज होने वाला है, ये भी मैं बोल दूं, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात ये, इस चैप्टर के पहले भूमिका समझो। Why we are going to study this chapter, what this chapter is going to communicate with us. तो डिस्पर्जन का मतलब क्या होता है, देखो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का एक ड्रॉबैक तुम लोग को बताया था, इफ यू रिमेंबर। क्या ड्रॉबैक था? जैसे मीन जो होता है, मीन वो पूरे सारे डेटा को कंसिडर नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता वो सारे डेटा को कंसिडर? आपको याद होगा मैं क्लास का एक एग्जांपल लिया था जहां पर एक बच्चे की एज, आ, दस है, एज नहीं सॉरी, एक बच्चे का वेट दस है और एक बच्चे का एज वेट सौ है, ठीक है, प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है, बट लेट्स टेक दिस, ठीक है, ऐसा है। और फिर उसके बाद हम लोग उसका एवरेज निकाले थे तो फिफ्टी फाइव आया था। तो फिफ्टी फाइव एक ऐसा डेटा आया था जो ना हंड्रेड को रिप्रेजेंट कर पा रहा था और ना टेन को भी रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा था। तो ये ड्रॉबैक्स कुछ होते हैं हमारे मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के अंदर, और इन्हीं ड्रॉबैक्स को हटाने का काम करता है डिस्पर्जन। जैसे कि तुम लोगों को याद होगा जब हम लोग मैथ्स पढ़ रहे थे तो हम लोग पहले इंडाइसेस चैप्टर पढ़े, पर इंडाइसेस चैप्टर एक पॉइंट ऑफ टाइम के आ-, में आने के बाद इनवैलिड हो गया था। याद है टू की पावर हम लोग जब मैं फाइव थाउजेंड लिखा था हम नहीं निकाल पा रहे थे। क्यों नहीं निकाल पा रहे थे? क्योंकि वहां पर इंडाइसेस भाई कितने बार इज इक्वल टू दबाओ कैलकुलेटर पे, तो वहां पर आया था लॉग देवता बनके। वैसे यहां पर एमओसीटी जहां पर लैक कर जाएगा वहां पर डिस्पर्जन आ जाएगा। तो डिस्पर्जन क्या बोलता है कि मैं आपको चेक करके बताऊंगा कि आप जो सेंट्रल टेंडेंसी वैल्यू निकाले हो, जो आप सेंट्रल टेंडेंसी की वैल्यू फाइंड किए हो, वो एक्चुअल डेटा से कितना डेविएट कर रही है, कितना दूर है, कितना वेरी कर रही है। समझ में आई बात? डिस्पर्जन क्या बताएगा मेरे को? मेरे को डिस्पर्जन ये बताएगा कि आपकी जो सेंट्रल टेंडेंसी वैल्यू निकली है वो एक्चुअल वैल्यू से कितना ज्यादा डेविएट कर रही है। Is it clear to you all guys कि what this chapter is going to communicate with us? Tell me. Yes, okay. तो this is the what we can say objective of chapter, to find the deviation of measure of central tendency with the Actual data, that's it. इससे इससे बड़ा कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है इस चैप्टर का। अब इस चैप्टर के अंदर वही बहुत सारे फॉर्मूले हम लोगों को पढ़ने हैं। अब ये फॉर्मूले ना दो टाइप के मेजर्स पे, मेजर ऑफ डिस्पर्जन जो है वो दो टाइप के मेजर्स पे डिवाइडेड है। एक है तुम्हारा एब्सोल्यूट मेजर और एक है बच्चों रिलेटिव मेजर। एक होता है एब्सोल्यूट मेजर और एक होता है रिलेटिव मेजर। एब्सोल्यूट और रिलेटिव मेजर का मतलब क्या होता है ये समझ लेना तुम लोग। एब्सोल्यूट मेजर का मतलब होता है कि जिस फॉर्मेट में आपको डेटा दिया है उसी फॉर्मेट में आप आंसर ला रहे हो। आई बात समझ में? अगर क्वेश्चन सेंटीमीटर में दिया आप सेंटीमीटर में आंसर ला रहे हो, अगर क्वेश्चन मीटर में दिया आप मीटर पे आंसर ला रहे हो। मतलब जो फॉर्मेट में क्वेश्चन है, अगर क्वेश्चन न्यूमेरिकल डेटा है आप न्यूमेरिकल डेटा पे ही आंसर ला रहे हो, तो वो होता है क्या, absolute measure of dispersion. Relative measure क्या होता है कि हम लोग जिस फॉर्मेट में क्वेश्चन है उस फॉर्मेट में आंसर ना लाते हुए कोई और फॉर्मेट में आंसर ला रहे हैं ताकि हम उसको कंपेयर कर सके। जैसे मेरे को एक बात बताओ, एक डेटा मेरे पास सेंटीमीटर में, एक डेटा मेरे पास मीटर में है। I can not compare centimetre with metre. Chapter number one में पढ़े थे रेशियो में कि हम लोग ये नहीं कर सकते। हमको क्या करना पड़ेगा, सेंटीमीटर को मीटर में या मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये करना पड़ता है क्या? यस, करना पड़ता है। तो वैसे ही कंपेरेबल ग्राउंड्स में लाने के लिए रिलेटिव मेजर के अंदर हम तो या तो डेटा का परसेंटेज निकाल लेते हैं या रेशियो निकाल लेते हैं, ऐसा कुछ तो भी करते हैं ताकि पूरा डेटा परसेंटेज में आ जाए या पूरा डेटा रेशियो में आ जाए। इससे क्या मैं दो अलग अलग डेटा को आपस में कंपेयर कर सकता हूँ कि कैसे होगा। जैसे मान लो मेल और फीमेल का डेटा है, तो मेल के परसेंटेज निकालिए, फीमेल के परसेंटेज निकालिए, इससे मैं कंपेयर कर सकता हूँ कि how many like percentage of males are there and what are the percentage of females are there. ठीक है बेटा, तो एब्सोल्यूट और रिलेटिव मेजर के अंदर क्या क्या आता है मैं आपको एक बार में बता देता हूं, फिर हम लोग एक एक करके उसी सीक्वेंस में सारी चीजों को डील कर रहे होंगे। तो पहला जो एब्सोल्यूट मेजर के अंदर आता है वो आता है रेंज। सबसे ज्यादा पसंद आपको यही आएगा, सबसे ज्यादा पसंद मतलब कोई भी मेथड हो, कोई भी सीरीज हो, सबसे ज्यादा पसंद आपको रेंज आने वाला है। इसके बाद आएगा क्वार्टाइल डेविएशन, और इसी को हम लोग एक और हम लोग पढ़ेंगे इंटर क्वार्टाइल डेविएशन। थर्ड में आएगा आपका मीन डेविएशन, फोर्थ में आएगा स्टैंडर्ड डेविएशन एंड फिफ्थ में आएगा Lorenz curve. Although Lorenz curve हम लोग को पढ़ना नहीं है, बट अगर एमसीक्यू में अपने पास क्वेश्चन आ गया कि कौन सा कौन सा एब्सोल्यूट मेजर होता है, तो कहीं पता चला उसमें लॉरेंस कर्व में तुम लोग गड़बड़ी ना कर दी, इसलिए मैं बता दिया लॉरेंस कर्व। अब रिलेटिव में क्या आता है सुनना, रिलेटिव में आएगा कोएफिशिएंट ऑफ रेंज, पहला कोएफिशिएंट ऑफ रेंज, दूसरा आएगा कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन।
थर्ड आएगा कोएफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन, और फोर्थ आएगा कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन। और इसी को हम लोग कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लो। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड एमसीक्यू आ जाता है कि कोएफिशिएंट, एब्सोल्यूट मेजर और रिलेटिव मेजर क्या क्या है। ठीक है, लॉरेंस कर्व के ऊपर एमसीक्यू नहीं बन सकता ना, तुम लोग ये समझो, मतलब कर्व के ऊपर एमसीक्यू नहीं बन सकता, थ्योरेटिकली क्वेश्चन आ सकता है, तो इसीलिए Lorenz curve we need to also discuss. ठीक है बेटा, यस भैया। चलो अब हम लोग सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं, हेडिंग डालो विथ रेंज। तो सबसे पहले हम लोग को डिस्कस करना है रेंज, और साथ साथ में हम लोग कोएफिशिएंट ऑफ रेंज भी देखेंगे। ठीक है, डन है, यस। तो सबसे पहले रेंज का फॉर्मूला क्या होता है समझना। Okay, that's it. Largest minus smallest range होता है। क्या होता है? लार्जेस्ट माइनस स्मॉलेस्ट रेंज होता है, या प्यार से मैं बोलूं तो L minus S. Coefficient of range क्या होता है? Largest minus smallest upon largest plus smallest, ये होता है कोएफिशिएंट ऑफ रेंज। तो ये दोनों के फॉर्मूले इसको नोट कर लो, फिर हम लोग इसको डील करेंगे इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूअस सीरीज में कैसे कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। डन, ओके। चलो सबसे पहले हम देखते हैं calculation of range in case of इंडिविजुअल सीरीज। तो हम इंडिविजुअल सीरीज के केस में कैलकुलेशन देखते हैं कैसे होता है। तो पहले एक एग्जांपल लिख लेते हैं इंडिविजुअल सीरीज का, ठीक है। 105, 80, 90, 70, 65, 100, 45, ठीक है। मैं अभी तो लिख लिख के दिखाऊंगा, पर तुम लोगों को तो क्वेश्चन का पीडीएफ मिल गया है, ठीक है। अभी मैं लिख लिख के दिखाऊंगा। अब यहां पर ये सीरीज को देखो, इंडिविजुअल सीरीज है। यहां पर लार्जेस्ट आइटम कौन सा है ये बताओ, what is the largest item here, बताओ। 105 भैया, this is the largest item. और व्हाट इज स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट कौन सा है? 45। तो दिस इज लार्जेस्ट और this is smallest. What is the formula for range? Hmm, 105 minus 45 कितना आ जाएगा? 60 भैया, 60 आ रहा है। ओके, कोएफिशिएंट ऑफ रेंज बताओ, largest minus smallest upon largest plus smallest. देख लो रेशियो के फॉर्मेट में है, यस रेशियो के फॉर्मेट में। ये हो जाएगा 60 अपॉन 150, 0.4। This is what coefficient of range. Clear? Clear है सबको कैसे निकालते हैं इंडिविजुअल सीरीज के केस में? यस, क्वेश्चन लिखो भैया, क्वेश्चन दो। चलो बेटा क्वेश्चन है 20, 25, 22, 35, 30, 35, 60, 55, 25 और 90। चलो बताओ व्हाट इज लार्जेस्ट बच्चों? लार्जेस्ट भैया 90, बच्चों स्मॉलेस्ट भैया 20। तो ये हो गया लार्जेस्ट, ये हो गया स्मॉलेस्ट। कितना हो गया ये? 70 हो गया। Coefficient of range 7 divided by 11, 0.63, 0.64 लिखेंगे राउंडेड ऑफ करके। Okay, is it clear to you all?
बोलो। यस भैया, चलो अब नेक्स्ट हम देखते हैं calculation of range in case of discrete series. Discrete series में कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो देखना, इसको भी क्वेश्चन से समझेंगे। क्वेश्चन बच्चों, x और F, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। हम्म, लो जी हो गया। अब देखो यहां पर लार्जेस्ट आइटम क्या है ये बताओ, व्हाट इज लार्जेस्ट हियर? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा बोलो बच्चों, largest. Very good, very very good बेटा। एक्स को देखना, नो फ्रीक्वेंसी। बेटा मेरे को ये नहीं देखना है कि कौन सा आइटम कितने बार रिपीट हो रहा है, रेंज क्या बोलता है, मेरे को ये देखना है कौन सा आइटम सबसे ज्यादा बड़ा है। तो आइटम्स तो एक्स में होते हैं, आइटम्स किसमें होते हैं, एक्स में होते हैं। मेरे को ये देखना है एक्स में सबसे ज्यादा बड़ा कौन है, 20 सबसे बड़ा है। सबसे छोटू कौन है, 12 है। क्या मेरे को फ्रीक्वेंसी से कोई लेना देना है? नो। इस सिचुएशन में मेरे को फ्रीक्वेंसी से कोई लेना देना नहीं है। तो ये हो जाएगा लार्जेस्ट, ये हो जाएगा smallest. Range is equal to 20 minus 12, 8। और coefficient of range is equal to कितना आ जाएगा, 8 डिवाइडेड बाय 32, 0.25। क्लियर? क्या मेरे को, अ, फ्रीक्वेंसी से कोई लेना देना है in case of discrete series? No. मेरे को एक्स में देखना है सबसे बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन है, एंड दैट्स इट, काम खत्म बेटा। Just need to watch what is the largest value and what is the smallest value and that's it, game is closed. चलो क्वेश्चन दो भैया, क्वेश्चन मजा नहीं आ रहा जिंदगी में। ओके, जिंदगी में मजे डालेंगे हम क्वेश्चन देके। देखो marks, number of students, okay we are going to write 10, 20, 30, 40, 50 and 60. It's 8, 18, 24, 36, 46 and 22. Okay, so here पहला काम मेरा क्वेश्चन में इसको काटना, पहला काम यही है। दूसरा काम लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट को ढूंढना, तो रेंज क्या आ जाएगा, Five divided by seven, zero point seven one four two. Okay clear, बोलो। यस, बस ये ऐसा ही है। नेक्स्ट, ओके बच्चों, सी यहाँ पर देखो कंटिन्यूअस सीरीज के केस में तुम लोगों को मैं सब क्वेश्चन से समझाने वाला हूँ। यहाँ पर भी हमको क्या करना है, एक्स को पकड़ना है सीधा। किसको पकड़ना है, एक्स को। ये एक्स क्या होता है मेरा फ्रीक्वेंसी, जो क्लास इंटरवल दिए रहती है ना वो होती है। यहाँ पर भी मेरे को फ्रीक्वेंसी से कोई लेना देना नहीं है। लार्जेस्ट वैल्यू को पकड़ो, स्मॉलेस्ट वैल्यू को पकड़ो, largest smallest and that's it. तो कैसे निकलेगा range, largest minus smallest, 80 minus 20 60, और coefficient of range largest minus smallest, largest plus smallest, 0.6। Is it clear to you all? Continuous series के केस में कैसे निकालना है, क्लियर है क्या? यस। तो मोटा मोटा इंडिविजुअल सीरीज में भी आपको सबसे बड़ा सबसे छोटा ढूंढना है, डिस्क्रीट सीरीज में भी आपको एक्स को पकड़ना है, सबसे बड़ा सबसे छोटा ढूंढना है, और कंटिन्यूअस सीरीज में भी आपको एक्स को पकड़ना है, सबसे छो-, सबसे बड़ा और सबसे छोटा ढूंढना है। ठीक है, यस, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, लेट्स राइट डाउन क्वेश्चन।
हम्म, मार्क्स तुमको लेस देन में दिया हुआ है, इस चीज का खास ध्यान रखना। मार्क्स तुमको लेस देन में दिया है, इस चीज का ध्यान रखना, बस दैट्स इट। फाइंड आउट करके बताओ मेरे को कितना आएगा। हाँ, you, you can try first, then I am going to tell you. Yes, सही बोल रहे हो। चलो, तो सबसे पहले मेरे को ये लेस देन सीरीज को नॉर्मल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और उसमें मैं पूरी सीरीज को नॉर्मल में कन्वर्ट नहीं करूंगा। लेस, लेस देन 5 है तो 0 से 5, लेस देन 40 है तो 35 से 40, यही होगा ना, यही होगा ना, 5 5 का गैप है। और मैं पूरी सीरीज को क्यों कन्वर्ट करूं, मेरे को बस मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू से लेना देना है। ये है लार्जेस्ट, ये है स्मॉलेस्ट, तो रेंज निकाल लो, लार्जेस्ट माइनस स्मॉलेस्ट, और कोएफिशिएंट निकाल लो, largest minus smallest upon largest plus smallest, 1, that's it. एकदम इजी भाई, एकदम इजी। बस मेरे को, मेरे को लार्जेस्ट से मतलब है, स्मॉलेस्ट से मतलब है, तो मैं ये दोनों कन्वर्ट करूंगा और लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट वैल्यू निकाल लूंगा। क्लियर? लिख लो इसको फटाक से, ठीक है बच्चा पार्टी। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखो। एक्स 40 से 49, 50 से 59, 60 से 69, 70 से 79, 80 से 89, 90 से 99। फ्रीक्वेंसी है 70, 20, 36, 48, 56, 72। क्या करना पड़ेगा इस सीरीज में बताओ, क्या करना पड़ेगा इस सीरीज में? क्या ये सीरीज ब्रेक्ड है? क्या ये सीरीज इंक्लूसिव नेचर की है? यस। क्या करना पड़ेगा? कन्वर्ट करना पड़ेगा एक्सक्लूसिव में। Minus point five plus point five, वो भी मैं सबके साथ नहीं करूंगा, पहले वाले के साथ करूंगा, आखिरी वाले के साथ करूंगा, बात खत्म। तो ये हो जाएगा 39.5, 49.5, 89.5, 99.5, बस, क्योंकि मेरे को इससे मतलब है और इससे मतलब है, एंड दैट्स इट। लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट, तो रेंज क्या हो जाएगा? लार्जेस्ट माइनस स्मॉलेस्ट, और कोएफिशिएंट क्या हो जाएगा?
Largest minus smallest upon largest plus smallest. 99.5 minus 39.5, 60 upon 99.5 plus 39.5, 139। Clear? तो ये कितना हो गया? 60 upon 139, 0.43, and that's it. Note कर लो इसको, ठीक है बच्चा पार्टी। यस, नेक्स्ट हम लोग आ रहे हैं inter quartile range, quartile deviation and coefficient of quartile deviation. ये तीन चीज हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। Inter quartile range, quartile deviation and coefficient of quartile deviation, ठीक है। तो सबसे पहले लिखो इंटर क्वार्टाइल रेंज क्या होता है। Q three minus Q one, और I think Q three minus Q one से तुम लोग ऑलरेडी फेवरेबल हो, एमओसीटी पार्टीशन वैल्यू है ना, बस ये वही वाला Q three minus Q one है। नेक्स्ट है quartile deviation, Q three minus Q one upon two, Q three minus Q one upon two, और कोएफिशिएंट में हो जाएगा Q three minus Q one upon Q three plus Q one. ये तीन फॉर्मूले, और यहाँ सब जगह क्वार्टाइल वही वाला है जो हम लोग एमओसीटी पार्टीशन वैल्यू में पढ़े थे। इसको नोट कर लो फटाक से। फिर हम लोग वही इंडिविजुअल सीरीज के केस में, डिस्क्रीट और कंटिन्यूस सीरीज के केस में देखेंगे कैसे होता है। वैसे तुम लोग क्वार्टाइल निकालने आता है तीनों केस में, तीनों केस में क्वार्टाइल निकालने आता है ना, बस तो मतलब तुम लोगों को ऑलरेडी आता है। चलो सबसे पहले लिखो कैलकुलेशन ऑफ देखो बच्चा पार्टी, ये क्वेश्चन है अपना इंडिविजुअल सीरीज का। अब यहाँ पर हम लोगों को सबसे पहले निकालना पड़ेगा Q1 और Q3। इंडिविजुअल सीरीज के केस में Q1 का फॉर्मूला क्या होता है, फटाफट से बताओ भैया। Q1 का फॉर्मूला होता है n plus one by fourth item, n plus one by fourth item होता है। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात है। Seven plus one by fourth item, eight by four second item. तो उस हिसाब से Q1 कितना आ जाएगा, Q1 कितना आ जाएगा। सेकंड आइटम देखो, ये है फर्स्ट आइटम, ये है सेकंड आइटम। सेकंड आइटम कितना आ रहा है बेटा, इंक्रीजिंग ऑर्डर बेटा, हंड्रेड बेटा, हंड्रेड। अरे इंक्रीजिंग ऑर्डर में तुम लोग जमा लो अगर तुमको जमाना है तो, अगर तुमको जमाना है तुम इंक्रीजिंग ऑर्डर में जमा सकते हो क्वेश्चन को, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके, एट्टी, वन फोर्टी, one sixty, one twenty, eighty, hundred, one eighty, two hundred है ये, इसको टू हंड्रेड कर लो। हाँ ये रिपीट हो गया दो बार, खैर चलो। तो रैंक, रैंकिंग वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ये रैंकिंग है, ये रैंकिंग आइटम्स की रैंकिंग है ये। चलो क्यू थ्री निकालो, वही second item into three, six item, तो क्यू थ्री कितना आ जाएगा, हंड्रेड एंड एटी आ जाएगा। ठीक है, तो क्यू वन और क्यू थ्री निकालने हमको ऑलरेडी आता था। हाँ भैया ये तो ऑलरेडी हमारे खून में था। चलो inter quartile deviation Q three minus Q one, quartile deviation और इंटर क्वार्टाइल डेविएशन हो गया, क्वार्टाइल डेविएशन हो गया। नेक्स्ट कोएफिशिएंट, हम्म, तो वन एटी माइनस हंड्रेड हो जाएगा एटी डिवाइडेड बाय टू हंड्रेड एंड एटी, तो यार है जीरो पॉइंट टू नाइन। क्लियर है?
क्लियर है क्या? यस, नोट कर लो इसको, in case of individual series. चलो बेटा जी एक और क्वेश्चन करके देखते हैं, टेस्ट योर स्किल्स। क्वेश्चन देखो, 40, 44, 50, 58, 62, 72, 47, 67। लो तो पहले तो अपने डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में जमा लेना तुम लोग, ठीक है, नहीं तो बाद में तुम लोग कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हो। हम्म, असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। अब Q1 निकालना है, हाँ भैया Q1 हो जाएगा n plus one by fourth item, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, nine divide by four, two point two fifth item. तो ये कैसे होगा, second item 44 plus 0.25 of third item minus second item, 47 minus 44 into point two five plus 44, तो 44.75, दैट्स इट। क्लियर है Q1 सबको? 44.75, यस भैया। चलो Q3 निकाल लेते हैं। तो Q3 यानी 2.25 आइटम आया था Q1 में, इसमें 3 में मल्टीप्लाई कर दो, 2.25 इंटू 3, 6.7 फिफ्थ आइटम। तो ये हो जाएगा सिक्स्थ आइटम, कौन सा सिक्स, एक दो तीन चार पाँच छः, 62 plus 0.75 of 67 minus 62, 67 minus 62 into point seven five plus 62, ये हो जाएगा 65.75। Q3 आ गया 65.75। चलो तो Q1 मिल गया, Q3 मिल गया, मतलब क्वेश्चन यहीं पर खत्म हो जाता है। फिर अब हम लोग यहाँ पर निकाल देते हैं inter quartile deviation, 65.75 minus 44.75, ये हो जाएगा 21, क्वार्टाइल डेविएशन हो जाएगा 21 अपॉन 2 और कोएफिशिएंट हो जाएगा Hundred and ten point five, zero point one nine. Clear? Clear बच्चों? If yes then note it down. Quartile निकालने का तरीका अपना सेम है जो हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़े थे, बस यहाँ पर फॉर्मूला में हम लोग को डालना है सारी चीजों को। ओके भैया डन, चलो ठीक है। कैलकुलेशन ऑफ, नेक्स्ट लिखो, calculation of quartiles in case of discrete series. तो डिस्क्रीट सीरीज के केस में हम लोग कैलकुलेशन करने वाले हैं, ठीक है। डिस्क्रीट सीरीज के केस में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, तो क्वेश्चन से ही करेंगे ऑफ कोर्स। क्वेश्चन लिख लो, 155, 158, 160, 162, 164, 165, 166 and 168. This is marks. Number of students 20, 36, 18, 20, 18, 24, 22, 20 और 21। चलो तो सॉल्-, सॉल्विंग करना है। सबसे पहले क्लास क्या निकालना पड़ता है, क्लास इंटरवल निकालना पड़ता है। 20, आ, तो ये हो जाएगा 56, 74, 94, 112, 136, 158, 178, 199। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आ चुकी है। Q1 का फॉर्मूला क्या है, इस केस में भी सेम होता है Q1 का फॉर्मूला। तो 199 प्लस 1 बाय 4, 200 बाय 4, 50 आ गया। तो बताओ Q1 क्या होगा, Q1 क्या होगा फटाफट से बताओ। 50 आ गया। Q1 किसके अंडर में फंस रहा है, कौन से CF के अंडर में फंस रहा है, 56 के अंडर में फंस रहा है, तो यानी कि 155 हो जाएगा मेरा Q1। Q3 निकाल लो, 150 किसके अंडर में फंस रहा है? 150, 165 के, 165 हो गया क्यू थ्री। बस अब सॉल्व कर दो। इंटरक्वार्टाइल डेविएशन 155 से 165, क्वार्टाइल डेविएशन कोएफिशिएंट 5 अपॉन 165 प्लस 155, 320, 0.0156। हम्म, लो। अच्छा हाँ सॉरी भैया, कोएफिशिएंट में ऊपर 10 होगा ना, हाँ मैं 5 लिख दिया था। 10 डिवाइडेड बाय 320, 0.03125। हम्म, लो जी लो, लिख लो। In case of discrete series. चलो बच्चा पार्टी क्वेश्चन लिखो। क्वेश्चन एक्स 12 14 16 18 20 22, फ्रीक्वेंसी है 2 3 9 21 10 और 5। ठीक है, चलो सी एफ निकालना है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 2 5 14, अ, 14 प्लस 21 35 45 50, एन प्लस 1 बाय 4, 50 प्लस 1 बाय 4, 51 बाय 4, 12.75। किसके अंडर में फंस रहा है? 12.75, 16 आएगा इसका आंसर। क्यू वन, क्यू थ्री, 12.75 इंटू 3, 38.25। किसके अंडर में फंस रहा है? 38.25, 20 के अंडर, 20 आ गया क्यू थ्री एंड दैट्स इट। अब निकाल दो इंटर क्वार्टाइल डेविएशन, 20 माइनस 16 4, क्वार्टाइल डेविएशन 2, और तीसरा अपना क्या है कोएफिशिएंट Twenty thirty thirty six zero point one one, that's it. Easy बेटा। एमओसीटी में हम लोग जैसे क्वार्टाइल निकालना सीखे थे, बस क्वार्टाइल निकालने आता है और ये वाले फॉर्मूले याद रखने हैं हम लोगों को। Inter quartile deviation Q three minus Q one, quartile deviation Q three minus Q one upon two और coefficient Q three minus Q one upon Q three plus Q one. अभी तक हम लोग क्या पढ़े, क्विकली एक बार रिवाइज करें तो हम लोग रेंज पढ़े, largest minus smallest, coefficient of range पढ़े, largest minus smallest upon largest plus smallest, quartile inter quartile deviation पढ़े Q three minus Q one, quartile deviation पढ़े Q three minus Q one upon two और कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन पढ़े Q three minus Q one upon Q three plus Q one in case of discrete series तक। अभी कंटिन्यूअस सीरीज बाकी है, ठीक है, डन है, यस, ओके, डन डन डन। चलो next, calculation of quartiles in case of continuous series. तो हम लोग क्वार्टाइल निकालने वाले हैं in case of continuous series. Question लिखो बच्चों, मार्क्स 0 से 5, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25, 25 से 30, 30 से 35, 35 से 40। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 3, 7, 8, 12, 12, 8, 6, 4। ठीक है, अब इसमें भी हम लोग को क्या करना पड़ता है, सबसे पहले सी एफ निकालना पड़ता है, cumulative frequency 3, 10, 18, 30, 42, 50, 56, 60 C F। इसमें फॉर्मूला हमारा क्या हो जाता है, थोड़ा सा चेंज हो जाता है। क्यू वन का फॉर्मूला हो जाता है एन बाय फोर, तो ये हो जाएगा sixty by four, sixty divide by four, तो ये आ जाएगा 15। और 15 कौन से सी एफ के अंडर में फंस रहा है, ये वाले के अंडर में फंस रहा है। तो यहां पर एक फॉर्मूला लग जाता है क्यू वन का, L one plus N by four minus ऊपर वाला सी एफ अपॉन सामने वाला एफ इंटू आई। तो क्यू वन कितना आ जाएगा ये 15 minus 10 divided by 8 into 5 plus 10, 13.125।
यह आ गया Q1। Q3 निकालना है तो बस कुछ नहीं, 15 को 3 से मल्टीप्लाई करो, 45, 45 किसके अंडर में फंस रहा है, हम्म, इसके अंडर में। तो Q3 is equal to L one plus N by four, three N by four minus C F upon F into I. 45 minus 42 divided by 8 into 5 plus 25, 26.875। तो ये आ गया मेरा Q1 और Q3। मैं बोला ना इस चैप्टर में तुम्हारा कुछ नहीं तो एमओसीटी तो रिवाइज होगा ही होगा पूरा। देख रहे हो क्वार्टाइल ही निकाल रहे हैं हम लोग, जो हम लोग पिछले चैप्टर में निकाले थे हम लोग इस चैप्टर में फिर से निकाल रहे हैं क्वार्टाइल्स, ठीक है। चलो अब इंटर क्वार्टाइल डेविएशन निकाल लेते हैं। तो लोग ये मत बोलना पेज सोचना भैया पेज की कंजूसी है इतनी, आप यहीं पर घुसा दे रहे हो बेटा, ताकि हम लोग को डेटा हैंडी मिल जाए। इसको तुम आलस बोल सकते हो। 26.875 माइनस 13.125, 13.75। Quartile deviation 6.875, um, coefficient तो ये हो जाएगा 13.75 डिवाइडेड बाय 26.875 प्लस 13.125, 40, 0.34 हो गया, हो गया जी, हो गया, बच्चों का काम रे, हो गया जी, हो गया, क्वार्टाइल का नाम नोट इट डाउन बच्चों। तुम लोग को ओवरऑल तुम लोग को क्वार्टाइल के अंदर सिर्फ Q1 और Q3 निकालने आना चाहिए, जो हम लोग पार्टीशन वैल्यू में ही सीख के आए थे, वही तुम लोग को आता है, तो तुम लोग को ये बनता है पूरा टॉपिक। कुछ नया देखने को मिलेगा तो वो मीन डेविएशन और स्टैंडर्ड डेविएशन में, रेंज तो हल्का था, ठीक है। यस भैया, भैया क्वेश्चन, भैया क्वेश्चन की बारिशें होनी चाहिए भैया। मैं बोला मॉनसून, यस भैया क्वेश्चन मॉनसून दिखाओ आप, ठीक है। क्लास इंटरवल लिखो, 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, सॉरी ट्वेंटी से फोर्टी, फोर्टी से सिक्सटी एंड सिक्सटी से नाइन्टी। क्लास इंटरवल हो गया। फ्रीक्वेंसी फाइव एट सिक्सटीन सेवन फोर, क्या निकालेंगे? सी एफ निकालेंगे, हो जाएगा five thirteen, thirteen plus sixteen twenty nine thirty six forty हो गया मेरा सी एफ। ठीक है, अब लेंगे N by four, forty upon four, ये हो गया टेन, इसके अंडर में आ रहा है L one plus N by four minus C F upon F into I, five divided by eight into ten plus ten, sixteen point two five, ये हो गया क्यू वन। ठीक है, क्यू थ्री, भैया क्या डिस्पर्जन हार्ड है बेटा? डिस्पर्जन हार्ड नहीं बेटा, फॉर्मूला पे बेस्ड है, पूरा स्टैटिस्टिक्स ही हार्ड नहीं है, पूरा फॉर्मूला पे बेस्ड है। हार्ड बेटा तब बोलते हैं जब फॉर्मूला याद नहीं होता बच्चों को, बच्चों को फॉर्मूला याद नहीं हो बोलेंगे हार्ड है। ठीक है बच्चों, ऐसे होगा ये। अब निकाल लो इंटर क्वार्टाइल डेविएशन, क्वार्टाइल डेविएशन और वो तीनों निकाल लो। हाँ एक चीज का ध्यान रखो, सुनो यहाँ एक गलती है, ये ट्वेंटी होगा बेटा, फोर्टी से सिक्सटी ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी के हिसाब से ना इसको कर लो तुम लोग फोर्टी टू पॉइंट एट सिक्स कर लो, फोर्टी टू पॉइंट एट सिक्स कर लो। अब निकाल लो इंटर क्वार्टाइल डेविएशन निकाल लो, क्वार्टाइल डेविएशन निकाल लो और कोएफिशिएंट निकाल लो। Forty two point eight six, sixteen point two five.
हम्म, इसको कैलकुलेट कर लो। ठीक है बच्चा पार्टी, तो this is done with the quartile, we are done with the quartile. Now coming to the next which is mean deviation. Mean deviation नाम में ही आंसर है, मीन से डेविएशन निकालते हैं तो मीन डेविएशन। तो इसमें लिखो फॉर्मूला, मीन डेविएशन निकालने के दो तरीके हैं। हम लोग मीन डेविएशन मीडियन से निका-, मीन से निकाल सकते हैं और मीन डेविएशन मीनियन मतलब मीन से निकाल सकते हैं और मीडियन से निकाल सकते हैं, दो तरीके से निकाल सकते हैं। तो चलो पहले फॉर्मूला लिखो, मीन डेविएशन फ्रॉम मीन, मतलब मीन डेविएशन निकालने वाले मीन का यूज करके। इसका जो सिंबल होता है वो होता है mean deviation of bar x, मतलब from bar x is equal to sigma D upon N. D है ना ये D, sigma D upon N, और here D is equal to होता है x minus bar x. Next हम निकालेंगे मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन, इसका साइन होता है मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन, ऐसे करके होता है, ठीक है। इसका भी फॉर्मूला सिग्मा डी है अपॉन एन है। फर्क क्या है, यहां पर D is equal to X minus median है, ऊपर में था एक्स माइनस बार एक्स, यहां पर एक्स माइनस मीडियन। तो this is the formula for mean deviation. Clear है? इसको नोट कर लो, नोट कर लो, बहुत इजी है बेटा, बहुत इजी है, एकदम लड्डू। यस, अब, अब, अब इसके बाद में लिखो coefficient of mean deviation from mean, तो ये हो जाएगा मीन डेविएशन अपॉन मीन।
Mean deviation upon median. इसमें हम लोग मीन डेविएशन फ्रॉम मीन लेते हैं और इसमें हम लोग मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन लेते हैं। मतलब जब मैं मीड-, जब मैं मीन से निकालूंगा मीन डेविएशन तब मैं उसको मीन से ही डिवाइड करूंगा, और जब मैं मीन डेविएशन को मीडियन से निकालूंगा तब मैं उसको मीडियन से डिवाइड करूंगा कोएफिशिएंट निकालने के लिए। ठीक है, क्लियर है? लिख लो, फिर उसके बाद तो अभी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे in case of individual, discrete और कंटिन्यूअस, तो तुम लोगों को समझ में आएगा कि क्या फॉर्मूला है, कैसे अप्लाई होता है। ठीक है बच्चों, यस, चलो क्वेश्चन करेंगे अब। यस भैया क्वेश्चन करा दो। ठीक है, लिखो question in case of individual series. ठीक है, लिखो 10 8 6 12 14। हम्म, ठीक है, 10 8 6 12 14, ये एक नॉर्मल अपना बेसिक सा क्वेश्चन है, इसको हम लोग लिख लेते हैं अच्छे से फॉर्मेट में। ठीक है, ये अपनी रैंकिंग वाइज हम लोग लिख लिए। अब यहां पर हम लोग को सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, मीन निकालना पड़ेगा। तो इसका मीन बताओ फटाफट से, बार एक्स बताओ, सिग्मा एक्स अपॉन एन कितना आएगा, 26 36 42 50, 50 अपॉन 5 कितना आ रहा है मीन, 10 आ रहा है। मीन कितना आ गया, 10 आ गया। ये मेरा एक्स है ना, तो अब एक्स माइनस बार एक्स निकालो, एक्स माइनस बार एक्स निकालो, वो भी मॉड में, वो भी मॉड में निकालना है ना। एक्स माइनस बार एक्स मॉड में है, मॉड में मतलब नेगेटिव वैल्यू भी पॉजिटिव हो जाती है, तो इग्नोर करो प्लस माइनस को, सीधा सब पॉजिटिव लिख दो, तो जाएगा 4 2 0 2 4, सबको प्लस करो 6 6 12 हो जाएगा। Is it clear? Clear? Mod लगा हुआ है, मॉड का मतलब क्या होता है, ये दो डंडे जो लगे हुए हैं डी के उसमें, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि सारी वैल्यू नेगेटिव वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी और पॉजिटिव पॉजिटिव ही रहेगी, तो इसलिए देख लो यहाँ सब पॉजिटिव हो गया, तो मैं साइन को इग्नोर ही कर दिया। क्लियर है? फॉर्मूला क्या होता है मीन डेविएशन फ्रॉम मीन का, मीन डेविएशन फ्रॉम मीन का फॉर्मूला क्या होता है, सिग्मा डी अपॉन एन होता है। ठीक है, तो सिग्मा डी कितना है 12, एन कितना है 5, तो कितना आ जाएगा ये 12 डिवाइड बाय 5, 2.4। कोएफिशिएंट बता दो, तो mean deviation by bar x upon bar x, तो मीन डेविएशन 2.4 बार एक्स 10, 0.24।
Zero point two four. Is it clear to you all? बताओ, इससे हल्का कुछ हो सकता है जिंदगी में? इससे लाइट वेट कुछ हो सकता है क्या जिंदगी में? हाँ भैया, फुग्गा, फुग्गा लाइट वेट होता है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो एक बार और फटाफट से सुन लो। सबसे पहले तुम लोगों को एक्स दिया रहेगा क्वेश्चन में, इंडिविजुअल सीरीज है, आपको मीन निकाल लेना है और आपको एक्स माइनस बार एक्स करना है। एक्स माइनस बार एक्स, यानी कि ये देखो मैं लिख के दिखाता हूं तुम लोगों को, एक्स माइनस बार एक्स करना है तो ये सिक्स माइनस टेन करना है, ठीक है बच्चों, डन है। ये मॉड वाला सीन तुम लोग को समझ में आया कि तुम लोग को पहले एक्स माइनस बार एक्स निकालना है, फिर उसको मॉड में डाल देना है। मॉड का मतलब ये होता है कि कोई भी नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर देता है वो, बस एक ही काम है, कोई भी नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर देता है। तो यहाँ माइनस फोर आया था, उसको प्लस फोर कर दिया, माइनस टू को प्लस टू कर दिया, तो वही मैंने यहाँ डायरेक्ट लिख दिया, माइनस करते ही और डायरेक्ट पॉजिटिव लिखता कि इतना टाइम क्यों वेस्ट करें, एमसीक्यू करना है हम लोग को सॉल्व, इतना टाइम हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे, हम लोग डायरेक्ट लिखेंगे, ठीक। चलो अब एक क्वेश्चन मीन से कर लिए, एक क्वेश्चन मीडियन, मीडियन के साथ हो जाए, ओके ठीक है। Six eight ten twelve fourteen, चलो सेम क्वेश्चन मीडियन के साथ, फटाफट से मीडियन निकाल के बताओ मेरे को इसका मीडियन, आंखों से बता दो देख के, नेकेड आईज देख के बताओ मीडियन क्या है। टेन, वेरी गुड, टेन है, बीच, बीच का बंदर अलग से दिख रहा है। आज मेरी राइटिंग को क्या हो रहा है, टेन। चलो एक्स माइनस मीडियन मॉड में निकालूंगा तो ये हो जाएगा four two zero two four हो जाएगा, तो ये भी ट्वेल्व हो गया, तो मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव, तो ये भी आ जाएगा टू पॉइंट फोर और कोएफिशिएंट आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फोर। खत्म खत्म, फिनिश, बाय बाय।
ठीक है, समझ आ रहा है कि नहीं ये बताओ, आ रहा है कि नहीं समझ में ये बताओ। ओके चलो एक क्वेश्चन लिखते हैं थोड़ा सा बड़ा, इसको हम लोग मीन मीडियन दोनों से सॉल्व करेंगे। Twelve twenty forty fifty five seventy seventy five eighty five, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, हाँ ठीक है। एक्स हो गया, बार एक्स निकालो, मीडियन निकालो, दोनों निकालो। मीडियन तो आ गया fifty five without any doubt, median आ गया fifty five without any doubt, बीच वाला ये देखो। मीन निकाल दो, मीन eighty five plus seventy five plus seventy plus fifty five plus forty plus twenty plus twelve, three fifty seven divided by seven, fifty one आ गया मीन। चलो तो x माइनस बार एक्स निकालेंगे हम लोग मॉड में, और x माइनस मीडियन निकालेंगे हम लोग मॉड में, दोनों हम लोग मॉड में निकालेंगे, ठीक है। तो fifty one minus twelve, direct positive value निकला है, इसका मतलब ये है, देखना मत पॉजिटिव आ रहा है नेगेटिव आ रहा है, डायरेक्ट लिखते जाओ। ओके वन सिक्सटी टू, ठीक है, और मीडियन से ले लो ओके, तो दिस इज डन। तो अब हम लोग निकालते हैं mean deviation from bar x, mean deviation from median. तो कितना आया है ये 162 आया है, ठीक है, और ये 158 आया है। डिवाइड करो, नंबर ऑफ आइटम्स कितने थे, सात थे, seven seven, one sixty two divided by seven, twenty three point one four, one fifty eight divide by seven, twenty two point five seven, ठीक है, क्लियर हो गया। कोएफिशिएंट निकाल लें, यस भैया, And that's it. ठीक है बच्चा पार्टी, तो आई थिंक तुम लोगों को अपने क्वेश्चन का आंसर भी मिल गया होगा कि क्या भैया जब हम लोग मीन डेविएशन फ्रॉम मीन निकालेंगे और मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन निकालेंगे तो हर बार आंसर सेम आएगा, तो उसका भी आंसर तुम लोगों को मिल चुका होगा। इसको अब नोट कर लो। ठीक है, तो आज की क्लास हम लोग यहीं पर समाप्त करें। हो गया आज के लिए, हैवी है बहुत ज्यादा मसाला। यस भैया हैवी मसाला है। तो हम लोग मीन डेविएशन का कैलकुलेशन फ्रॉम डिस्क्रीट सीरीज अगली क्लास से स्टार्ट करेंगे। आज की क्लास यहीं पर हम खत्म कर रहे हैं। प्रैक्टिस करो और एमओसीटी को भूलो मत भाई, फॉर्मूला बेस्ड है स्टैटिस्टिक्स, उसमें भी तुम लोग मार नहीं, मार नहीं खाना, ठीक है। तो इसीलिए भूलो मत, फॉर्मूला बेस्ड है सारी चीजें, और ये याद रखो कैसे सब चीजों को सॉल्व करते हैं, ठीक है। God bless you, take care and bye bye.